So hello everyone, JSSC GURUKUL के सभी मेंबर वासियों के तरफ से आप सभी को जोहार अभिनंदन वे करती है। बेसिकली जैसा कि आप लोगों को JHARKHAND_CHOWKIDAR JOB PROFILE के तहत आप लोगों को सीक्वेंस फॉर्म पर आप लोगों को वीडियोस प्रोवाइड किए जा रहे हैं, जिसमें कि पहला जो कि बहुत सारे अभ्यर्थियों का एक डोर था कि परिवीक्षा आधार पर बहाली, जो कि दो वर्ष जो समय अंतराल उसमें संतोषजनक नहीं पाए जाने पर एक वर्ष बढ़ाया जाएगा, तो वो सस्पेंस आप लोग का पहला जो प्रोफाइल वीडियो के तहत आप लोगों को क्लियर किया गया। I hope so कि आप लोग आसान शब्दों में उस चीज़ को समझ गए होंगे जो कि आप लोगों को वहाँ पे बताया गया। दूसरा कमेंट सेक्शन में आप लोगों को ज़्यादा जानने के जो इच्छुक था वो था सैलरी, कि आखिरकार jharkhand chowkidar का जो अलग-अलग ज़िलों में भर्ती निकल के आ रही है इसका सैलरी कितना होगा। सैलरी के साथ-साथ हम लोग बात करते हैं इसमें पेंशन की सुविधा है या फिर नहीं है। जो ALLOWANCE दिए जाते हैं झारखंड पुलिस में कुछ ALLOWANCE, वो ALLOWANCE इसमें दिए जाएंगे कि नहीं दिए जाएंगे। तो इन सभी बातों पर हम लोग विस्तार पूर्वक आप लोगों को यहाँ पे बताने का प्रयास किया गया है मेरे द्वारा। तो चलिए फाइनली सेशन को हम लोग प्रारंभ करते हैं। सबसे पहले जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे और आप लोग जिन जिलों में ये भर्ती निकली हुई है उसके नोटिफिकेशन में भी आप इस चीज़ को मेंशन देखते होंगे कि वेतन माह चौकीदार का षष्ठम पुनरीक्षण वेतन। एक तो सबसे पहले आप लोग का यहाँ पे षष्ठम पुनरीक्षित देखने को मिलता है जिसमें कि बावन सौ से लेकर बीस हज़ार दो सौ, और दूसरा है आप लोग का सप्तम, सप्तम पुनरीक्षित वेतन माह जिसमें कि पे मैट्रिक्स आप लोग देख सकते हैं कि अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ, अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ, मूल वेतन अठारह हज़ार तथा समय समय पर दे अन्य भत्ता। इस चीज़ को आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे, समय समय पर दे अन्य भत्ता। सबसे पहले कुछ ALLOWANCE इसके अंतर्गत दिए जाते हैं कि नहीं दिए जाते हैं, तो यहाँ पे आप लोग को क्लियर कर देना चाहता हूँ कि इसमें जो ALLOWANCE है, जिस प्रकार झारखंड पुलिस में आप लोग का ALLOWANCE दिया जाता है, झारखंड पुलिस या अन्य जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो टेंथ लेवल की भर्ती हो जाती है, कचफाल हो गया, आईआरबी, इस सब में, तो जो ALLOWANCE वहाँ पे दिए जाते हैं वो भी ALLOWANCE आप लोगों को इस भर्ती में भी दिया जाएगा। यहाँ पे भी आप लोगों को क्या दिए जाएंगे, तो यहाँ पर भी आप लोगों को ALLOWANCE दिए जाएंगे। ये हो गया ALLOWANCE। कुछ कुछ है जो कि यहाँ पे झारखंड पुलिस से फैसिलिटी यहाँ पे थोड़ा सा आप लोग को कम देखने को मिलेगा, बट उसी के इक्विवेलेंट यहाँ पर आप लोगों को ALLOWANCE देखने को मिलेंगे। वो चीज़ यहाँ पे आप क्लियर देख सकते हैं, समय समय पर दे अन्य भत्ता। और किसी किसी जिला में ये जो सप्तम पुनरीक्षित वाला ये है, ये नहीं लिखा गया था। आपको ये नहीं समझना है कि आप लोग को अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नहीं मिलेगा, नहीं, आप लोगों को भी दिया जाएगा, लेकिन कब दिया जाएगा उसका चीज़ यहाँ पे हम लोग बात करेंगे।
देखिए, चूँकि ये वैकेंसी चाहे आप लोगों का किसी भी ज़िला में हो, चौबीस के किसी भी ज़िला में हो, ये सभी एक ही गजट के तहत निकाला जा रहा है। किसके तहत? एक गजट के तहत निकाला जा रहा है। गजट के तहत तो जितना सैलरी आपको उस ज़िला में दिया जाएगा, दूसरा ज़िला में भी उतना ही सैलरी जो ग्रेड पे है, ग्रेड पे चौबीसों ज़िला का एक रहेगा। बट वही है कि सूट ALLOWANCE में थोड़ा सा आप लोग को कम, आधा ज़्यादा कम बेसी थोड़ा सा देखने को मिल सकता है। वो तो आप हर एक फील्ड में देखते होंगे कि जैसा आप लोग का पोस्टिंग रहेगा जिस जगह पर, उसके अकॉर्डिंग आप लोग के ALLOWANCE में थोड़ा सा कम बढ़ोतरी देखने को मिलता है। तो ALLOWANCE आप लोग का जो भी भत्ता का बात हो गया, वो चीज़ आप लोग का मिलेगा। दूसरी बात, अब सैलरी हम लोग बात करते हैं। षष्ठम जो ये पुनरीक्षित वेतन है ये कब मिलेगा? तो ये आप लोग का फर्स्ट जो दो है से तीन साल, जैसा कि इससे पहले आप लोग को बताया गया था कि पुनरीक्षित आधार पर बहाली, जिसमें कि दो वर्ष तक आप लोग का जो भी आप लोग का वर्क प्रोफाइल है वो फाइल किया जाएगा, फाइल रिकॉर्ड किया जाएगा। तो उस दौरान आप लोग का षष्ठम पुनरीक्षित जो ये बावन सौ से लेकर के बीस हज़ार दो सौ है, इसका ग्रेड पे आप लोग का दिया जाएगा। और इसी में भी अन्य भत्ता भी उस समय आप लोग को दिया जाएगा, जो समय आप लोग दो वर्ष और तीन वर्ष के अंतराल आप लोग वर्क कीजिएगा। जैसे ही वो दो वर्ष और तीन वर्ष के अंदर वो तो आप लोग अस्थायी रूप से काम कीजिएगा, जैसा वहाँ पे आप लोग का फाइल मैनेजमेंट रिकॉर्ड किया जाएगा उसके अकॉर्डिंग फिर आप लोग को अस्थायी कर दिया जाएगा। और जैसे ही आप लोग दो वर्ष के बाद अस्थायी हो जाते हैं, तो अस्थायी हो जाने के बाद आप लोगों को ये जो सप्तम पुनरीक्षित वाला वेतन है जो कि है अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ, प्रॉपर सत्तावन हज़ार मान लीजिए। जब आप लोग अस्थायी हो जाएंगे दो वर्ष के बाद, तो अस्थायी हो जाने के बाद ये अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार आप लोग का सैलरी मिलने लगेगा। ये ग्रेड पे हो गया, हर एक ज़िला का ग्रेड पे इसके अंदर का ही रहेगा। और साथ ही साथ इसमें ALLOWANCE आप लोग को फिर ऐड कर दिए जाएंगे। ALLOWANCE तो वैसे ऐड ही रहेगा, बट वो जिस ज़िला में जैसा पोस्टिंग रहेगा उसके अकॉर्डिंग ALLOWANCE आप लोग के यहाँ पे दिए जाएंगे। तो ये हो गया आप लोग का सैलरी की बात। दो चीज़ पर हम लोग बात कर लिए, एक ALLOWANCE एक सैलरी। अब हम लोग बात करते हैं क्या इसमें भी आप लोगों का पेंशन की सुविधा दिया जा रहा है या फिर नहीं दिया जा रहा। सबसे पहले ये वैकेंसी की बात करते हैं, कितना वर्ष का ये रहने वाला है। तो ये आप लोग का साठ साल का नौकरी है। कितना? साठ साल तक का ये आप लोग का नौकरी है। और साठ साल के बाद जैसे आप लोग रिटायर कीजिएगा उसके बाद यहाँ पे पेंशन सुविधा भी आप लोग का लागू है।
इसमें क्या चीज़ है, पेंशन सुविधा भी आप लोग को इस भर्ती में देखने को मिलेगा, जो कि आप देख पा रहे होंगे जो न्यू पेंशन स्कीम झारखंड में है वो स्टार्ट कर दिया गया है। 2004 के बाद जितने भी बहाल होंगे जो फुल्ली गवर्नमेंट है उस पर पेंशन आप लोग का अब मिलना चालू हो गया है। तो ये भी जो भर्ती है ये आप लोग का फुल्ली गवर्नमेंट है, यानी कि ये भी आप लोग का प्रॉपर सरकारी जॉब है ये वाला। ये नहीं समझना है कि दो वर्ष के लिए संविदा, ये सब नहीं, ये सब संविदा आधार पर कुछ ये नहीं है, ये फुल्ली गवर्नमेंट आप लोगों का है। इससे पहले जो होता था वो होता था संविदा, संविदा के आधार पर सिर्फ झारखंड में एक ही अभी चल रहा है, जो कि आप लोग सुने होंगे, वो होमगार्ड का और सहायक पुलिसकर्मी अभी देखते होंगे वो संविदा के आधार पर। बट ये जो आप लोग का चौकीदार वाला है ये आप लोग का फुल्ली गवर्नमेंट है। तो इसमें आप लोग को ALLOWANCE भी दिए जाएंगे, सैलरी भी जो आप लोग का देख सकते हैं अठारह हज़ार से लेकर के छप्पन हज़ार नौ सौ, झारखंड पुलिस का भी यही सैलरी वही आप लोग का भी दिया जाएगा। और ये भी आप लोग का साठ वर्ष का है, साथ ही साथ इसमें आप लोग का पेंशन की सुविधा भी आप लोग का दिया गया है। अब जैसे जो कैंडिडेट डायरेक्ट सैलरी वाला देख रहे हैं, पुनरीक्षित आधार पर बहाली दो वर्ष के लिए क्या होता है, तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, चौकीदार जॉब प्रोफाइल सीक्वेंस फॉर्म में सारे वीडियोस को देखिए, हर एक डॉट आप लोग का इस भर्ती के रिगार्डिंग क्लियर हो जाएगा। तो चलिए आज के सेशन को हम लोग यहीं पे रखते हैं। I hope so कि आप लोग का जो डॉट था सैलरी को लेकर के वो चीज़ क्लियर हो चुका होगा। और इस भर्ती को आप हल्के में मत लीजिए। सैलरी आप देख पा रहे होंगे झारखंड पुलिस का ही ग्रेड पे इसमें सैलरी आप लोग को देखने को मिल रहा है और इसमें सिलेक्शन लेना बहुत ही आसान है। सिर्फ फिजिकल और आप लोग का रिटेन एग्जाम है, बट हाँ सिलेबस अकॉर्डिंग तैयारी कीजिएगा सही रणनीति के साथ, तभी यहाँ पे आप लोग का सिलेक्शन होगा। क्योंकि यहाँ पे दौड़ काफ़ी टफ रखा गया है, मेन इसका दौड़ ही है। बाकी इसके बाद आप लोग को जो प्रोफाइल के तहत किस चीज़ की जानकारी चाहिए उसका आप लोग ज़रूर कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। क्या इसका जो ड्यूटी किस तरह से करना है, ड्यूटी आवर कब करना है नहीं करना है, उस पर वीडियो चाहते हैं या फिर किसी और पर आप लोग वीडियो चाहते हैं, तो उसका भी जिक्र आप लोग को कमेंट सेक्शन में अवश्य कमेंट कर दीजिएगा।